और यह देखें मलाई से गी निकाल रहा है अभी फिर दिखाते हैं आगे थोड़ा है ना बहुत दिवाली से रखा है अभी तक उस दिन से ना टाइम ही नहीं मिल रहा था तो अभी बोले हैं कर देते हैं तो पूरा देखर लग रहा है गी उपर आ गया ऐसा हो गया अच्छा ह मलाई रखे हुए अब निकालते हैं यह देखेगी निकल गया है थोड़ा रहता है ना तो हाथ से ही निकालने का वही लगता है कि अच्छा यह है कि हाथ से ही निकालो ने तो मिक्सी में रहता है क्या मिक्सी में डालो पूरा उच में उतना लगेगा हाथ से निकाल हो गया जो है जो है तो घी बन रहा है थोड़ा थोड़ा भी पेगिला है इसको स्लोप दे दिये हैं स्लो है गैस यह दे और दीरे दीरे अराम से पकेगा तो अच्छे से पक जाता है उसे तेज करने के पाद ना जलने लगता है तेज रहता है गया अज तो हलके पे बोले अच्छे से पक जाएगा अराम से धीमा धीमा आज पे यह देखेगी रेडी हो गया है बस यह उपर से हट जाएगा और हो गया उसके बाद यह देखेगी पीला पीला गाई के दूसे निकला हुआ मलाई का ओरिजिनल गाई बस यह देखेगी गी बनके रेडी हो गया थोड़ी देर के बाद ही ना आदा एक गंटा में ही जब गया ठंडी है ना और इसका गी का बचा हुआ रात को इसमें नमक मिला के खा लेंगे और इसको थोड़ा और पिखला के फिर डबा में डालना परेगा और यह रात को खाएंगे नहीं तो सुबह कल संडे को चावल में इसके पापा को बहुत ही पस पेर है वहां खा अमरूद है इतना बड़ा अभी साम को यह तो रखा है साम को अभी खाने ने दिये तब यह और यह रोटी बन गया है और फिर न वो रात का था सेटरडे का और यह संडे का सुबह का है संडे में वो सब सेटरडे को उतारे थे न तो लाइट था नहीं लेट से यह साब भी किया थे सुखा भी नहीं था तो संडे को सुबह में लेट से आया था दो बज़े तक साल ला को भी चाके जहार उपोचा फिर लगाएं और फिर थोरा सा ही खाना था फिर खाना बनाएं थोड़ा वो अमरूद पेर से तोर के लाएं अपने पेर में इस था तो सुबह में न वो उसी का सबका breakfast हो गया खिपेट पेट संग ही कर देता है न अमरूद तो दोनो रूम में इस उसको पूरा मालिस किये फिर भी कहरा आराम ने क्योंकि उसको ना बुखार जब भी आता है उसको और मुझे बहुत ही ज़्यादा दर्द होता है बेटे को सरीर हाथ बहुत पर रिद्ध होता है उसके बाद होता है बुखार लग जाता है उसको बहुत ज्यादा हो गया था तो दवाई हुए थोड़ा पिया तो दोड़ा दोफर तक अराम हो तो बोले थोड़ा पकौरा बना देते हैं तो मुझा टेस्ट आ जाएगी कि सुबह से बस चौका के लिए यह सब है और ना मैं इजी तरीके से जाल के चौका लगा रही हूं आप लोग भी देखे आप लोग भी कर सकते हैं जैसे जल्दी वाजी में रहता है ना शुबह को आफिस जाने में उसके लिए यह सही रहता है उप्सन इसे इसी में सब कुछी डाल दिये तेजपत्ता और मेर्च, जीरा और लहसून और फिर प्याज तो देखे ना बच्चे लोग नहीं खा रहे तो तो माटर नहीं दिये हैं आज दाल में प्याज भूं जाए तो फिर शारा मसाला थोड़ा जादा करते हैं तीखा और यह देखिए मारा दाल है घर का दाल है ना तो धोने की जरूरत नहीं है सब धोया हुआ है थोड़ा गरम मसाला सब डाल देंगे और फिर ना बसे डाल को डाल देना इजी भी रहता है और अगर तेस्ट वही रहता जो अलग से आप लगाते हैं तरका एकदम से यह देखे डाल को डाल दिये हैं थोड़ा सा एक दो मिनट भून लें है ऐसे तो हमारा मूं का डाल है तो घर का है गाउं से आया तो वह भूनाई है उसको भूनने की जरूरत नहीं है पर बजारवाला रहता है थोड़ा भून दो तो थोड़ा अच्छा लगेगा और बस थोड़ा नमक डाल देते हैं और बस पानी डाल दीजिए हो गया बहुत ही अच्छा बनता है क्योंकि ना एक दिन और ट्राइक है देखने में अच्छा लग रहा है और खाने में अदम लग रहा है और जल्दी में जल्दी बन भी जाता है देखे दाल चड़ा दिये पानी डाल के और सबजी काट रहे हैं यह बना नहीं भी अच्छों कि दूटा लग गिया और इधर पाइर आज बना रहे हैं संडे को सब्रक्रोंजी San effectivement भीप में हैं ज़ेगें पाइक पाइल निकले और खाना निकालें तबीत को गया है लड़के का तो इसलिए तो से टेश्ट के लिए ना यह पकोरा बना दियें थोड़ा खा लेगा यह आलू का और यह बैगन है बनाते हैं बैगन का बनेगा